How to reduce thigh fat at home. आज के समय में सुंदर और फिट शरीर को कौन नहीं चाहता है, पर भारी वजन और व्यायाम ना करना आपकी सुंदरता को बिगाड़ देता है। जबकि सबसे ज्यादा समस्या महिलाओं के शरीर के हिस्सों जैसे कि पेट, जांघ और हिप्स का साइज बढ़ने से होती है, जहां आसानी से चर्बी जम जाती है। आकर्षक देखने के लिए जांघों का पतला होना बहुत ही आवश्यक होता है। जी हाँ, पैरों को आकर्षित दिखाने के लिए हर लड़की चाहती है कि उनकी जांघें पतली और सेक्सी हों, लेकिन खान पान के अनियमित होने और शारीरिक गतिविधियां ना करने से आपके शरीर में फैट जमा होने लगता है, जिसका असर आपकी मोटी thighs पर भी दिखने लगता है। सभी लोग अपना मोटापा कम करने के लिए अपने ऊपर के शरीर जैसे कि पेट और कमर पर तो ध्यान दे देते हैं, लेकिन अधिकांश लोग अपनी जांघ के फैट पर ध्यान नहीं देते हैं, जो कि आपकी सुंदरता को खराब कर देती है। अगर आपको भी अपनी thighs का शेप सही चाहिए तो आपको thighs की चर्बी को कम करने के लिए प्रभावी एक्सरसाइज के बारे में पता होना चाहिए, जिनकी मदद से पैरों को सुंदर और आकर्षित बनाया जा सकता है। वेल, आप परेशान मत होइए, क्योंकि हम यहाँ इसीलिए तो हैं कि आपकी मदद कर सकें, और आप हमारी मदद कर दीजिए बस हमारे चैनल Weight Loss Guide को सब्सक्राइब करके। इससे हमें आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आने की प्रेरणा मिलती है। चलिए अब let's come to the point. हम जांघों को पतला कैसे करें? तो इसके लिए सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि आपकी जांघें पतली हैं या मोटी, और ये जानने के लिए हमें करना होगा थाई टेस्ट। जी हाँ, जांघों को पतला करने से पहले आपके लिए ये जानना बेहद जरूरी है कि ये मोटापा thighs की मांसपेशियों का है या उनमें जमा हो रहे फैट का है। और ये टेस्ट करने के लिए सबसे पहले पैरों को सीधा कर लें, फिर अपनी जांघ की मांसपेशियों को कस लें, फिर जांघ के ऊपरी भाग की त्वचा और वसा पर एक चिकोटी भरें। अगर चिकोटी भरते समय फैट ज्यादा महसूस हो तो फिर फैट आपकी थाई को मोटा कर रही है और आप शायद सेल्यूलाइट से भी पीड़ित हो सकते हैं। सेल्यूलाइट में चर्बी एक स्थान पर ज्यादा इकट्ठी होने लगती है और ये ज्यादातर कूल्हों और जांघों में देखा जाता है, जहां त्वचा को छूते समय गड्ढा पड़ जाता है। और अगर चिकोटी भरते समय फैट ज्यादा महसूस ना हो तो ये आपकी थाई की मांसपेशियों का भार है और कुछ मात्रा में फैट का भी। इसमें आपको थोड़ा बहुत सेल्यूलाइट का असर दिख सकता है। तो अब बात आ जाती है कि अगर ये फैट है तो हम अपनी थाई के फैट को कम कैसे करें। वेल, सबसे पहले तो जो भी लक्ष्य आपको प्राप्त करना है उसके लिए आपको हमेशा धैर्य रखना होगा और केंद्रित रहना पड़ेगा। आप एकदम से शरीर के कुछ भाग के फैट को कम नहीं कर सकते हैं, खासकर थाई के अंदर की तरफ के फैट को तो बिल्कुल भी नहीं। वजन कम करते समय शरीर का फैट पूरे शरीर से निकल तो जाता है, लेकिन आखिर में महिलाओं की जांघ के अंदर की तरफ के फैट को ही पतला और आकार में लाना बाकी रह जाता है। तो जांघें पतली करने के लिए हमेशा अपने लक्ष्य पर अड़े रहें और खुद को प्रोत्साहित करते रहें। अब बात करते हैं अपनी thighs पतली करने के लिए एक्सरसाइज की।
जांघों को पतला करने का सबसे अच्छा उपाय एक्सरसाइज है। इससे आप आसानी से अपनी मोटी जांघों को पतला कर सकते हैं और उनसे extra fat को भी कम कर सकते हैं। Thighs की चर्बी घटाने के लिए पहली एक्सरसाइज है प्ली स्क्वाट। मोटी जांघों को पतला करने के लिए और प्ली स्क्वाट करने के लिए आप सबसे पहले सीधे खड़े हो जाएँ। अपने दोनों पैरों के बीच एक से दो फुट की दूरी रखें और दोनों पैरों की उंगलियों को तिरछे यानी लगभग 45 डिग्रीज पर बाहर की ओर रखें। अपने दोनों हाथों को दाईं और बाईं ओर सीधा कर लें। अब दोनों पैरों को घुटने से मोड़ें और नीचे की ओर झुक जाएँ। अपने हिप्स को फर्श के समानांतर लाने का प्रयास करें। इस दौरान आप अपनी रीढ़ की हड्डी और गर्दन को पूरी तरह से सीधा रखें। आप इस एक्सरसाइज को कुछ सेकंड तक करने का प्रयास करें और फिर अपने दोनों पैरों को सीधा करके अपने प्रारंभिक अवस्था में आ जाएँ। प्लीज़ स्क्वाट एक्सरसाइज आपको कम से कम पंद्रह बार ज़रूर करना है। Thigh fat कम करने के लिए दूसरी एक्सरसाइज है leg swings. Leg swing exercise thigh को पतला करने के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये व्यायाम आपकी बाहरी जांघों और आपके तिरछेपन को टारगेट करता है। इसे करने के लिए आप सबसे पहले सीधे खड़े हो जाएँ, दोनों पैरों को पास पास रखें। अब अपने दाएँ पैर को आगे की ओर अधिकतम ऊंचाई तक स्विंग करें। यदि आपको लेग स्विंग करते समय संतुलन बनाने में कठिनाई हो रही है तो आप किसी कुर्सी का सहारा ले सकते हैं। ध्यान रखें कि जब आप पैर को स्विंग करें तो पैर मुड़ना नहीं चाहिए। अब ये पूरी क्रिया अपने बाएँ पैर से भी वापस करें। अपनी क्षमता के अनुसार आप दोनों पैरों से लेग स्विंग्स बराबर संख्या में कर लें। ये व्यायाम आपकी जांघों को पतला करने में काफ़ी मदद करता है। जांघों को पतला करने के लिए तीसरी एक्सरसाइज है inner thigh pulses exercise. Inner thigh pulses exercise आपकी जांघों के आंतरिक हिस्से को टारगेट करने के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। इनर थाई पल्सेस एक्सरसाइज करने के लिए आप सबसे पहले एक एक्सरसाइज मैट बिछाकर उस पर दाहिनी ओर करवट लेकर सो जाएँ और अपने दाएँ हाथ से अपने सिर को सहारा दें। बाएँ हाथ की मदद से बाएँ पैर को मोड़कर दाएँ पैर की जांघ की आगे की ओर रखें और हाथों से पकड़े रहें। अब अपने दाएँ पैर को ऊपर नीचे करें। आप यही पूरी प्रक्रिया बाईं ओर करवट लेकर भी वापस करें। थाई स्लिम करने के लिए चौथी एक्सरसाइज जो आप कर सकते हैं वो है डंकी किक। वेल, मोटी जांघों को कम करने के लिए डंकी किक एक्सरसाइज बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आप सबसे पहले एक एक्सरसाइज मैट को बिछाकर उस पर घुटने टेक कर बैठ जाएँ। अब अपने हाथों को आगे की ओर सीधा करके फर्श पर रखें और रीढ़ की हड्डी को भी पूरी तरह से सीधा रखें। इस स्थिति में आप एक डंकी की तरह दिखाई देंगे। अब अपने दाएँ पैर को ऊपर नीचे करें। कुछ सेकंड के बाद ये प्रक्रिया बाईं तरफ़ से भी वापस करें।
जांघ पतली करने के लिए पांचवी एक्सरसाइज है fire hydrant exercise. Fire hydrant exercise आपकी जांघों के फैट को जलाने के लिए जानी जाती है। इसे करने के लिए आप सबसे पहले एक एक्सरसाइज मैट को बिछाकर उस पर घुटने टेक कर बैठ जाएँ। अब अपने हाथों को आगे की ओर सीधा करें और फर्श पर रखें और रीढ़ की हड्डी को भी पूरी तरह से सीधा रखें। फिर अपने दाएँ पैर को बाहर की दाईं ओर फैलाकर और फिर नीचे को ले आए। इस क्रिया को आप बार बार दोनों पैरों से दोहराएँ। जांघों को पतला करने के लिए छठी एक्सरसाइज है एयर साइकिलिंग। ये एक्सरसाइज थाई के फैट को जलाने के लिए एक प्रभावी तरीका है। एयर साइकिलिंग आपके पेल्विक और घुटने के जोड़ों का भी ख्याल रखती है। एयर साइकिलिंग करने के लिए आप अपनी पीठ के बल लेट जाएँ और छत की ओर देखें। अपने पैरों को 90 डिग्री तक उठा लें। अपने पैरों को साइकिलिंग की तरह हिलाना शुरू कर दें, जैसे कि आप आगे की दिशा में साइकिल चला रहे हैं। इसे एक मिनट तक करें और फिर धीरे धीरे अपने पैरों को नीचे रखें और आराम करें। दोबारा अपने पैरों को 90 डिग्री तक ले जाएँ और एक मिनट के लिए उल्टी दिशा में वायु में साइकिल चलाना शुरू कर दें। जांघों को पतला करने के लिए इस एक्सरसाइज के सेट को पाँच बार दोहराएँ। जांघों को कम करने के लिए सातवीं एक्सरसाइज है कार्डियोवास्कुलर एक्सरसाइज। कार्डियोवास्कुलर एक्सरसाइज जांघों को पतला करने के लिए बहुत ही अहम मानी जाती है, लेकिन कार्डियो करने का लक्ष्य सिर्फ़ और सिर्फ़ फैट बर्न करना होना चाहिए। ध्यान रहे कि इस व्यायाम से आप अपनी थाई की मांसपेशियों में और अधिक मांस को इकट्ठा ना करें। जांघ पतली करने के लिए आवश्यकता से अधिक मांसपेशियों से संबंधित कार्डियो को नजरअंदाज करें। अगर आप कार्डियो के उपकरणों से वर्कआउट कर रहे हैं तो हल्के उपकरणों का इस्तेमाल करें, जैसे कि elliptical trainer, stationary bike, treadmill, जिससे जांघ की मांसपेशियों पर ज़्यादा प्रभाव ना पड़े। हालाँकि कार्डियो करने के लिए हमेशा व्यायाम करने की गति मध्यम रखें और इस तरह वर्कआउट से ज़्यादा से ज़्यादा लाभ पाने की कोशिश करें। जांघों को कम करने के लिए दौड़ना और चलना बहुत लाभदायक है। thighs को पतला करने के लिए सबसे आसान उपाय दौड़ना और चलना है। जी हाँ, आप दौड़कर और लंबी दूरी चलकर भी अपने thighs से अतिरिक्त फैट को कम कर सकते हैं। अपनी thighs को स्लिम करने के लिए आप नियमित रूप से दौड़ना और पैदल चलना शुरू कर दें। यह आपके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा। एरोबिक एक्सरसाइज आपकी आंतरिक जांघों और शरीर के बाकी हिस्सों पर भी फैट जलाने में मदद करती है। सीढ़ी चढ़ना, तेज चलना, दौड़ना और नृत्य करना जैसे कुछ व्यायाम हृदय गति को बढ़ाते हैं और आपकी जांघ की मांसपेशियों को पतला करते हैं। इसलिए सप्ताह में पाँच दिनों के लिए दिन में कम से कम 45 मिनट्स तक एरोबिक्स करने का प्रयास करें। पैर की चर्बी से छुटकारा पाने के लिए कैलोरी कम करना भी बहुत ज़रूरी है। व्यायाम आपके पैर की मांसपेशियों को टोन करने का सबसे प्रभावशाली तरीका होता है, लेकिन आपको अंदर और बाहर की फैट कोशिकाओं से भी लड़ने की आवश्यकता होती है।
जांघों यानी thighs को पतला करने के लिए अपने कैलोरी सेवन को कम करना पहला कदम है, क्योंकि आपका शरीर स्वाभाविक रूप से अपने अगले ऊर्जा स्रोत के रूप में extra fat का उपाय करेगा। आप उतनी कैलोरी का इस्तेमाल करें जितना आप बर्न नहीं कर सकते हैं, या अपनी ज़रूरत से कम कैलोरी का सेवन करने की कोशिश करें। पैर की चर्बी से छुटकारा पाने के लिए कोई जादुई आहार नहीं है, लेकिन जो आप खाते हैं उसमें सही कैलोरी का चयन करने से मदद मिल सकती है। महत्वपूर्ण आहार परिवर्तन करने से पहले आपको अपने डाइटिशियन से बात ज़रूर कर लेनी चाहिए, खासकर यदि आपको पहले से ही कोई बीमारी है तो, लाइक शुगर, बीपी आदि। चिकित्सकों के मुताबिक जांघों के वज़न को कम करने में संतुलित आहार भी अहम भूमिका निभाता है। तो दोस्तों, अगर आपको भी अपनी thighs को शेप में करना है और ये बिल्कुल सही चाहिए तो ऊपर बताई गई एक्सरसाइज में से जो भी आपको ज़्यादा आसान या सही लगे उन्हें फटाफट से स्टार्ट कर दीजिए और आप भी अपने पैरों को सुंदर और आकर्षित बना लीजिए। और ऐसी ही जानकारियां जानते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.